हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सभी लोग? आशा करती हूँ बहुत अच्छे होंगे। लेकिन आजकल मौसम बारिश की वजह से बहुत तेजी से बदल रहा है, तो मैं हाजिर हूँ एक बहुत ही ज़्यादा टेस्टी और हेल्दी Malai keshar chai की recipe लेके। तो बनाना स्टार्ट करते हैं। यहाँ पे बनाने के लिए मैंने थोड़ा सा दूध ले लिया है। ये चार से पाँच चम्मच दूध है और ये जो है कच्चा दूध है, इसे मैंने उबाला नहीं है। तो यहाँ पे सबसे पहले हम दूध को बॉईल कर लेंगे। तो यहाँ पे देखिए दूध उबल चुका है। अब मैं दूध के अंदर आठ से नौ Keshar के धागे यहाँ पे ऐड कर दूंगी। तो देखिए ऐड कर दिया है। अभी ऐड करने के बाद से फ्रेंड्स ऑलरेडी हमारा जो दूध है ये बॉईल हो चुका है। तो जब ये बॉयल हो चुका है ना, तो आपको यहाँ पे फ्लेम को लो रखना है और आपको क्या करना है, लो फ्लेम के ऊपर ही आपको दूध को अच्छे से बॉईल करना है, जिससे जो Keshar है उसका कलर और अरोमा दोनों ही हमारे milk में अच्छे से रिलीज हो जाए। तो देखिए लो फ्लेम के ऊपर हम इसे बॉईल कर रहे हैं। तो अच्छे से बॉईल हो चुका है, अरोमा और कलर रिलीज हो चुका है लगभग। तो अभी मैंने इसे फ्लेम से क्या करा है कि हटा दिया। फ्रेंड्स, अगर आपको लगे कि अच्छे से इसका कलर रिलीज नहीं हुआ है तो आप किसी ब्लेंडर या नॉर्मल स्पून की मदद से थोड़ा सा इसे बीट कर ले, बड़ा ही प्यारा सा कलर आ जाएगा। तो अभी देखिए कलर आ गया है। मैंने एक दूसरे कटोरी में निकाल के इसे साइड में रख दिया। अब चाय बनाने के लिए मैंने एक पैन लिया है और पैन के अंदर मैंने यहाँ पे दो कप पानी ऐड किया है। फ्रेंड्स, आप अपने हिसाब से प्रपोर्शन को कम या ज़्यादा रख सकते हो। मतलब अगर आप ज़्यादा लोगों के लिए बना रहे हो तो आप पानी थोड़ा बढ़ा सकते हैं, पानी को कम भी कर सकते हैं अपने रिक्वायरमेंट के हिसाब से। तो अब चलिए मैंने पानी को यहाँ पे बॉईल करने के लिए रख दिया है। तो फ्रेंड्स, जब तक हमारा पानी बॉयल हो रहा है ना, तब तक हम अपने चाय के मसाले तैयार कर लेते हैं। तो चाय के मसाले को तैयार करने के लिए मैं आपको यहाँ पे दिखाती हूँ कि मैंने यहाँ पे तीन चीजें ली हुई हैं। जैसे कि मैंने यहाँ पे इलायची और एक लौंग लिया है, बाकी मैंने थोड़ी सी काली मिर्च ली है। तो इसे हमारा यहाँ पे मैंने इसे कूट के तैयार कर लिया है और यहाँ पे देखिए हमारा पानी भी हो चुका है बॉयल। तो चलिए मसाले को इसमें ऐड कर देते हैं। मसाला ऐड कर दिया है। अब मैं यहाँ पे ऐड कर रही हूँ तुलसी का पत्ता। बहुत ही ज्यादा healthy होता है, सर्दी खांसी हर तरह की प्रॉब्लम से हमें छुटकारा दिलाता है। और मैंने यहाँ पे लिया है अदरक। तो अदरक को मैं ग्रेट करके डाल रही हूँ। अगर आप चाहो तो इसे मसाले के साथ कूट भी सकते हो, वो आपके ऊपर डिपेंड करता है। मुझे ऐसा लगता है कि ग्रेट करने से इसका जो जूस है वो अच्छे से रिलीज होता है। तो अच्छे से इन सारी चीजों को बॉईल कर ले, क्योंकि चाय के स्वाद के साथ साथ हमें हेल्थ की भी चिंता है। तो जब ये बॉयल हो जाए तो आप इसमें चाय की पत्ती डाल दें। चाय की पत्ती आप अपने हिसाब से डालें, लेकिन मैं यहाँ पे ढाई चम्मच चाय की पत्ती ऐड कर रही हूँ। आप जैसा पीना चाहें उस हिसाब से चाय की पत्ती रख सकते हैं। चाय की पत्ती को अच्छे से अपना कलर रिलीज कर लेने दें। जब भी चाय की पत्ती अच्छे से बॉयल हो जाए, बिल्कुल हाई फ्लेम रखें, हाई फ्लेम के ऊपर अच्छे से बॉयल हो जाता है। तो इसमें आप अगली चीज जो कि हम सबकी फेवरेट होती है, चीनी, चीनी ऐड कर दीजिए। चीनी आप अपने स्वाद के अनुसार ऐड करिए। अगर आप डायबिटिक हैं तो आप चीनी को अवॉइड कर सकते हैं। आप जब हमारी चाय बन जाए तो आप गुड़ को भी यहाँ पे ऐड कर सकते हैं। तो अभी देखिए चीनी को भी हमें अच्छे से करना है बॉयल, ताकि वो यहाँ पे अच्छे से पानी में मिल जाए। अब मैंने यहाँ पे दूध लिया है, तो मैं यहाँ पे डेढ़ कप दूध ऐड कर रही हूँ। आप चाहो तो इक्वल इक्वल प्रपोर्शन भी रख सकते हो। फ्रेंड्स, यहाँ पे मैंने जो दूध इस्तेमाल किया है ये मेरा कच्चा दूध है, मतलब मैंने इसे बॉयल नहीं किया है, क्योंकि दूध की जो मलाई होती है ना, जब वो निकल जाती है तो चाय में अच्छा कलर नहीं आता। तो यहाँ पे मैंने मलाई वाला बिना बॉयल किया हुआ कच्चा दूध इस्तेमाल किया। अगर आप चाहो तो यहाँ पे पैकेट का डायरेक्टली दूध इस्तेमाल कर सकते हो। तो डेढ़ कप मैंने दूध डाला और आधा कप ये जो हमारा केसर वाला दूध था ये मैंने ऐड कर दिया है। अभी ऐड करने के बाद पहली बार तो देखो आपको फ्लेम को हाई रखना है और हाई फ्लेम के ऊपर आपको चाय को अच्छे से उबाल लेना। बहुत बहुत ही अच्छी खुशबू आती है और जब आप ये चाय बनाएंगे ना तो आपका पूरा जो घर है उसमें अच्छी सी खुशबू आ जाएगी। तो यहाँ पे देखिए एक बार हाई फ्लेम के ऊपर ये बॉयल हो चुका है। अभी आप थोड़ा सा मिक्स कर दें और यहाँ पे कर दें फ्लेम को लो। अब फ्रेंड्स, अगर मान लो कि हमने अपना दूध उबाल के रखा हुआ है तो हम इस चाय को गाढ़ा कैसे करेंगे, तो आप इसमें थोड़ा सा मलाई ऐड कर दीजिए, जिससे कि हमारा चाय जो है वो थिक हो जाएगा। क्योंकि नॉर्मली जब हम सबके घर में दूध आता है तो हम उसे उबाल के ही रखते हैं। थोड़ा सा आप इसे शेक कर लीजिए बीच बीच में, इससे क्या होता है इसमें बहुत अच्छे से बबल आएंगे। लास्ट के टाइम में उतारने के जस्ट एक मिनट पहले मैंने फ्लेम को हाई कर दिया है और हाई फ्लेम के ऊपर एक बार अच्छे से उबाल लिया है। तो अब देखिए हमारा चाय रेडी है। फ्लेम को यहाँ पे करेंगे ऑफ और मैंने इसे छान लिया। तो ये देखिए जब हम इसे छानेंगे ना तो इसमें बहुत ही अच्छा सा बबल आ जाएगा और बहुत ही अच्छी खुशबू। आप इस चाय को जरूर बना के और मुझे कमेंट से बताना कि आपको ये रेसिपी कैसी लगी। सर्व कर दिया गर्मा गर्म चाय और ऊपर से चूंकि ये keshartea है तो मैं यहाँ पे ऊपर से थोड़ा सा इसे केसर से गार्निश करूंगी। ये ऑप्शनल है, अगर आपका मन हो तो आप करिए। तो रेसिपी कैसी लगी जरूर बताना। Thank you.